आद्वी वाक से सम्मान का बात किया जाता है और परिणाम सामने आता है आज कल तो दिल्ली गुम रहे हैं दिल्ली से क्या मंत्र लेके आते हैं क्योंकि दिल्ली के पहले वह आसाम भी गये थे वहां पर भी इडी ने भाज़पा का एक नया नेता पैदा किया था जो भी वहां के मुख्य मंत्री है हिमांता विश्व सर्मा और हमको लगता है कि इनके भी भाज़पा में जाने के पीछे कहीं न कहीं कोई फोन कॉल आया होगा हीनू के दफ्तर से कि भाज़पा में जाओ तो बचोगे अब तो भाज़पा ने अपना अध्यक्ष बनाया है कम से कम विदायक दल का नेता तो छुन लेते हैं सारे तीन साल हो गए विदायक दल का नेता नहीं हो पाया हम तो बार बार कहते रहें कि सबसे अनुववी जो है उनको नेता बना दीजिए हमको लगता है कि भारती यंता फार्टी का जो चरीत्र है जो चेहरा है जो काम करने का जो उनका तरीका है मानिय उच्चत्र नियाले ने उसका खुलासा किया है और अब भी बहुत सारे काम ऐसे हो रहें जाहे चुनावायों के माध्यम से जाहे इंकम टैक्स के माध्यम से जिसमें एक टार्गेट किया जा रहा है कि जो भाजपा के विपक्ष में जो लोग खड़े हैं उनको परहशान किया जाए धन्यवाद कोई सवाल यह दिया आपके आप देखिएगा सुप्रीम कोट में जब यह मामला जाएगा और गुजरात पैटर्ण को अग थामने आही गया कि एक ही भाषा जो लोगर कोट बोलती है सेशन कोट बोलती है वही हाई कोट कहती है हाई कोट तो थोड़ा आगे जाके बोलती है तो उस पर भी हमको लगता है कि सुप्रीम कोट विवेचना करे गई कॉंग्रेस का आज मौन व्रत है अपना उनका विरोज का अपना कालिक्रम है 17-18 को हम लोग सब कोई एक साथ बैठेंगे 24 दल और उस वक्त जो रेड़ने की ट्य होगी उसके बाद कुछ कालिक्रम संजुक्त नहीं हो सकते है कि अपना एक सवाथ है विजिपी के तरस रगाता है कि पुछा जा रहा है कि या अभी पनुकर्च विश्णाजी सियम सहाफ के विधायप अपनी जीद के कौट पर है या अज़िए हास्यास पर खीजे का उत्तर विया जबता है क्या हम लोग अभी आप पूछेंगे जब कि युजे विएम के टिकट पर चुनाओ लगा है यह बे मतलब सवाल और तदा एक सावर और है पर बहुत समय में बहुत ब्यक्तिकत कुछ चीजे होती है जो हमेशा शायद पूरी नहीं हो पाती होगी तो इस तरह से बाते आती है अन्यथा वो हमारे सेयोगी साथी है उनकी सुपुत्री योग जनप्रतिनीदी है समय समय पर जनाकामच्छाओं को लेकर वो मानिय मुख्यमंत्री से मिलते रहती है इसलिए हमको लगता है कि ये उनका कोई नीजी अनुबब से कहा हुआ ब्यार कुदा अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले